अगर आप लोगों को याद हो तो हमने एक कॉन्टैक्ट पेज बनाया था जिसमें हमने कहा था कि किसी को भी हमारे ब्लॉग को कॉन्टैक्ट करना होगा तो वो डायरेक्टली कॉन्टैक्ट पेज पर आकर एक फॉर्म फिल कर देगा। इस फॉर्म को फिल करने के बाद जब यूज़र सबमिट करेगा तो डेफिनेटली एक एपीआई हमें बनानी पड़ेगी जो कि इस डेटा को कलेक्ट करेगी। इस वीडियो के अंदर हम यही एपीआई बनाने वाले हैं और हम लोग देखेंगे किस तरह से इस एपीआई को NextJs के एपीआई रूट के थ्रू बना सकते हैं। हम लोग ये भी देखेंगे कि पोस्ट रिक्वेस्ट को कैसे हैंडल करना है, क्योंकि ये पहली बार होगा कि हम लोग पोस्ट रिक्वेस्ट को हैंडल करेंगे। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और देखते हैं ये सारे काम किस तरह से किए जाते हैं। तो अब क्या करेंगे हम लोग कि जो हमारा कॉन्टैक्ट पेज है उसको डिज़ाइन करेंगे, लेकिन उससे भी पहले हम लोग क्या करेंगे कि कॉन्टैक्ट पेज को डिज़ाइन करने के लिए एपीआईज़ को बनाएंगे, ठीक है। अब वो देखना वो मैं कैसे करूँगा। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहला काम तो एक ये करता हूँ कि जितने भी यहाँ पर खुले हुए हैं मेरे पास क्लोज टू द राइट सारे क्लोज कर देता हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा रायता फैल गया है यार यहाँ पर। अब मैं क्या करूँगा कि जो मेरी एपीआईज़ हैं जो कि पेजेस के अंदर है, इसके अंदर मैंने ब्लॉग बनाया, मैंने कॉन्टैक्ट बनाया, कॉन्टैक्ट नहीं बनाया सॉरी, गेट ब्लॉग बनाया। अब मैं कॉन्टैक्ट की एपीआई बनाना चाहूँगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, कॉन्टैक्ट डॉट जे एस करूँगा और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, post contact dot J S करूँगा, यानी कि एक पोस्ट रिक्वेस्ट जो कि कॉन्टैक्ट को मारी जाएगी ताकि जो कॉन्टैक्ट है वो डेटा को एक्सेप्ट कर सके, ठीक है। तो ये करने के लिए मैं क्या करूँगा, मैं नेट पे जाऊँगा और यहाँ पर लिख दूँगा next J S A P I routes. पता है ऐसा क्यों किया मैंने, क्यों किया मैंने नेट पर क्यों लिखा जाके यार, इसलिए लिखा क्योंकि ना कोड मिल जाता है और बार बार यार कौन कोड लिखेगा यार, कौन टाइप करेगा बार बार। देखो यहाँ पर मुझे मिल गया पोस्ट रिक्वेस्ट को हैंडल करने का कोड, तो मैं इसको कॉपी करूँगा और कॉपी करने के बाद डायरेक्टली यहाँ पर मैं क्या करूँगा, पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। और यहाँ पर देखो मैंने कह दिया export default handler request response if request dot method equals to post, तो एक पोस्ट रिक्वेस्ट को प्रोसेस कर सकता हूँ मैं, ठीक है। अब यहाँ पर अगर कोई और एच टी टी पी मेथड है यानी कि गेट रिक्वेस्ट है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं एक काम करूँगा, मैं कहूँगा response dot send, response dot send था ना, सॉरी स्टेटस और उसके बाद डॉट जेसन, ठीक है, रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस, जैसे हम लोग अपने एक्सप्रेस में करते हैं बिल्कुल वही है, ठीक है। और मैं मान लो ये स्ट्रिंग देना चाहता हूँ, ठीक है, कुछ इस तरह से, ठीक है। देखता हूँ क्या रहता है, ठीक है। Post contact slash A P I slash post contact, ठीक है, ये मैं यहाँ पर डाल दूंगा। और देखो ऑल ब्लॉक्स यहाँ पर लिखकर आ गया है। तो यहाँ पर ऑल ब्लॉक्स आ गया, लेकिन मैं ये नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि कोई भी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन अपनी सेंड कर सके, ठीक है। तो एक कॉन्टैक्ट फॉर्म में क्या होता है, नेम होता है, ठीक है, एक नाम होगा लेटेस्ट से, और लेटेस्ट से ईमेल होगा, ठीक है, और लेटेस्ट से डी ई एस सी लिख देता हूँ, डिस्क्रिप्शन होगा जो कि वो बोलना चाहता है, और अगर वो चाहे तो फ़ोन नंबर भी दे सकता है, ठीक है। तो फ़ोन लिख दूंगा, तो इसको ज़रा कमेंट आउट कर देता हूँ, ये वैलिड कोड नहीं है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, हम्म, ये करने के बाद रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस दो सौ जेसन, ये इसकी कोई ज़रूरत थी नहीं, लेकिन अभी मैं क्या करूँगा, मुझे पैरामीटर्स चाहिए, ठीक है। क्या चाहिए, पोस्ट के पैरामीटर्स चाहिए। तो यहाँ पर वो मैं कैसे लेकर आऊँगा, तो अगर मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर, अ, पोस्ट के एंड पॉइंट्स में लेकर आऊँ, रिक्वेस्ट पोस्ट रिक्वेस्ट एक्सप्रेस, बिल्कुल एक्सप्रेस की तरह हो गई, ठीक है, एक्सप्रेस जेएस, एक्सप्रेस जेएस, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं देखूँ तो यहाँ पर बड़ा आराम से मुझे मिल जाएगा कोड। और ये कोड वो होता है जो कि शायद आप रटना नहीं चाहेंगे, मुझे तो रटता नहीं है यार, तो मैं सिंटेक्स देख लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर देखो आप लोग कि इसकी बॉडी में कैसे हम लोग, अ, एक्सेस कर सकते हैं इसकी बॉडी से पोस्ट रिक्वेस्ट को, ठीक है। तो एक चीज़ की जा सकती है, अगर मान लो मैं नहीं देखना चाहता कोई कोड, मैं रेफ़र नहीं करना चाहता, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो यहाँ पर इसको कॉपी करूँगा और यहाँ पर लिख दूँगा पोस्ट, यस पोस्ट रिक्वेस्ट, एक पोस्ट रिक्वेस्ट भेजी गई मतलब, ठीक है। और मेरा सर्वर चल रहा है बाय the way, अगर आपको लग रहा है ये जादू से हो रहा है तो जादू से नहीं हो रहा है, सर्वर चल रहा है मेरा, ठीक है, चला हुआ था पहले से। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, थंडर क्लाइंट लिखूंगा, थंडर क्लाइंट जो कि मैंने डिसेबल कर रखा है। आप लोग इसको इंस्टॉल कर लेना, इनेबल कर लेना, बढ़िया चीज़ है, ठीक है। बताता हूँ क्या होगा, जैसे आप थंडर क्लाइंट को इनेबल करेंगे, यहाँ पर एक आपको टैब मिलेगा। अब क्या करें आप, यहाँ पर लोकल होस्ट, ठीक है, कोलन तीन हज़ार स्लैश ए पी आई स्लैश, कहाँ गया मेरा न्यू रिक्वेस्ट करना पड़ेगा पहले, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या है कि आप पोस्ट रिक्वेस्ट मार सकते हो इससे, ठीक है, अगर आपको नहीं पता तो बता रहा हूँ। Slash A P I slash post contact, ठीक है। तो मैं इसको कॉपी पेस्ट कर सकता हूँ, इतनी मेहनत क्यों कर रहा हूँ टाइप करने की। अब मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा कि मुझे पोस्ट रिक्वेस्ट मारनी है और मैं सेंड करूँगा। और जैसे ही मैंने सेंड किया, देखो येस पोस्ट रिक्वेस्ट आ गया। और अगर मैं गेट रिक्वेस्ट मारूंगा तो ऑल ब्लॉक्स आ गया, यानी कि थंडर क्लाइंट काम करता है। अब अगर आप लोग को ये नहीं पता थंडर क्लाइंट क्या होता है, तो यार ये होता है, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। आप पोस्टमैन भी यूज़ कर सकते हो, बहुत सारे लोग पोस्टमैन यूज़ करते हैं, मेरा थंडर क्लाइंट से काम हो जाता है, ठीक है। अब क्या करेंगे कि यहाँ पर आप देखो रेस्ट डॉट स्टेटस, ये मैंने येस पोस्ट रिक्वेस्ट लिखा। मैं क्या करूँगा, रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट ही पूरा दे देता हूँ। क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ? मैं देखता हूँ रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट ही अगर मैं दे दूँ पूरा, आ, पोस्ट, सॉरी पोस्ट, और यहाँ पर कुछ भी नहीं आया। क्या कुछ एरर आया? आ, नहीं आया होगा तो दिख जाएगा, नहीं आया। तो मैंने यहाँ पर पूरा रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट दिया। हम लोग इसको हटाएंगे और यहाँ पर क्या करेंगे, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी लिखेंगे, ठीक है। और अब मैं हिट करूँगा अगर इसको एंड पॉइंट को, तो देखना क्या होगा। रिक्वेस्ट डॉट बॉडी मुझे कुछ देखने को नहीं मिल रहा है यहाँ पर, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी एकदम खाली है। अब मान लो मैं यहाँ पर S D F S D F लिख दूँ, सॉरी मैं बॉडी में लिखूँगा, और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, कुछ इस तरह से लिखूँगा ए और लेटर से थर्टी फोर और मैं यहाँ पर सेंड करूँगा, इनवैलिड जेसन लिख कर आ रहा है, इनवैलिड जेसन क्यों लिख कर आ रहा है, ए, ओके मुझे डबल कोट में डालना होगा ए को, सेंड। अब देखो ए थर्टी फोर यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो इसका मतलब बॉडी में आ रहा है डेटा, ठीक है। अब मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ नेम और मैं यहाँ पर लिखता हूँ हैरी, और उसी के साथ साथ लेट us से मैं लिखता हूँ यहाँ पर, आ, मान लो मैं लिखता हूँ इस रिक्वेस्ट में, आ, क्या लिखूँ, मैं लिखूँगा फ़ोन, और यहाँ मैं अपना फ़ोन नंबर लिख रहा हूँ, ठीक है, दो दो चार दो छः दो आठ दो दस, ठीक है। और फ़ोन नंबर लिखने के बाद मैं डी ई एस सी लिख रहा हूँ, यानी कि मैं क्या बोलना चाहता हूँ, ठीक है। मान लो मैंने ये लिखा है I am a good boy, और, और क्या चीज़ थी, और आई थिंक ईमेल था, ठीक है। ईमेल, ईमेल में मैं लिखना चाहता हूँ हैरी एट हैरी भाई डॉट कॉम, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, ये करने के बाद अगर मैं इसको सेंड करूँ, ठीक है, मैं ज़रा कॉपी कर लेता हूँ इसको, अगर मैं इसको सेंड करूँ तो यहाँ पर देखो ये पूरा का पूरा मुझे ऐसे देखने को मिल रहा है, ठीक है। यानी कि यहाँ पर ये एक्सेसिबल है रिक्वेस्ट डॉट बॉडी में। अब मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ कि यहाँ पर एफ एस मॉड्यूल का इस्तेमाल करके इस चीज़ को राइट कर सकता हूँ, ठीक है, इस जेसन को ही राइट कर सकता हूँ। तो मैं काम करूँगा, ब्लॉग डेटा के साथ साथ एक कॉन्टैक्ट डेटा नाम का फोल्डर बनाऊंगा। मैंने ब्लॉग डेटा के अंदर क्यों बना दिया, इसके बाहर बनाना था, नहीं मुझे बाहर मूव करना है, बाहर, ठीक है। कॉन्टैक्ट डेटा टू डॉट नेक्स्ट, नहीं यार डॉट नेक्स्ट में मूव नहीं करना है, मुझे बाहर मूव करना है, हंटिंग कोडर में मूव करना है। ये क्या हो रहा है, कॉन्टैक्ट डेटा को मुझे मूव करना है एकदम बाहर, एकदम बाहर, यहाँ पर। कैसे करूँ ये काम मैं, ये मुझे करने क्यों नहीं दे रहा है। कॉन्टैक्ट डेटा को मैं मूव करना चाहता हूँ बाहर, अरे मैं डिलीट ही कर देता हूँ। हाँ अब ठीक है, हो गया, ठीक है। तो कहाँ गया मेरा कॉन्टैक्ट डेटा, ये रहा मेरा कॉन्टैक्ट डेटा, ठीक है। कॉन्टैक्ट डेटा के अंदर मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर मैं जेसन थ्रो करूँगा, ठीक है। तो जिस तरह से मैं अपनी ए पी आईज़ के अंदर इस्तेमाल कर रहा था, आ, क्या इस्तेमाल कर रहा था, get blog, blogs dot J S, F S module का मैं इस्तेमाल कर रहा था। अब मैं वही एफ एस मॉड्यूल का इस्तेमाल करके क्या करूँगा कि राइट करूँगा जेसन। कभी भी किसी ने अगर इस एंड पॉइंट को हिट किया पोस्ट रिक्वेस्ट से, तो मैं क्या करूँगा, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी को डंप करूँगा। कहाँ पर, आ, मैं कहूँगा F S dot write file, ठीक है। और राइट फाइल पहला आर्ग्यूमेंट क्या है, फाइल। तो फाइल का नाम क्या होगा, फाइल का नाम होगा कॉन्टैक्ट, ठीक है। और नहीं, कॉन्टैक्ट नहीं होगा फाइल का नाम। मैं किस फोल्डर के अंदर जा रहा हूँ, कॉन्टैक्ट डेटा स्लैश और let us से वन डॉट जेसन, ठीक है। और ये करने के बाद मैं क्या करूँगा, दूसरा आर्ग्यूमेंट क्या है, दूसरा आर्ग्यूमेंट है डेटा रिक्वेस्ट डॉट बॉडी, और तीसरा आर्ग्यूमेंट हमारे पास node J S array buffer view और कॉल बैक है इसके बाद, ठीक है। मैं सिर्फ इतना करता हूँ और ये करने के बाद देखता हूँ कि ये चीज़ काम कर रही है कि नहीं। तो अगर मैं इसको हिट करूँ अपने थंडर क्लाइंट से, तो यहाँ पर मुझे एक एरर देखने को मिल गया, और वो एरर क्या है, इंटरनल सर्वर एरर। देखता हूँ क्या एरर आया।
आई थिंक क्या एरर आ रहा है, call back must be a function. तो मैं यहाँ पर एक कॉल बैक फंक्शन भी दे देता हूँ, ठीक है। कॉल बैक फंक्शन को मैं भी खाली रख रहा हूँ, ठीक है। अब मैं पोस्ट रिक्वेस्ट को सेंड करूँगा तो यहाँ पर क्या आ रहा है error, data argument must be of type string, okay. तो ये मुझसे ये कह रहा है कि यार ये क्या है, ठीक है। मैं क्या करूँगा इसको हम्म, कुछ ऐसे कर दूँगा, अभी अभी के लिए सिर्फ ऐसे कर दूँगा और ये देखूँगा कि क्या ये चल रहा है कि नहीं चल रहा है। नहीं, यहाँ से नहीं, यहाँ से सेंड, ठीक है। अभी भी नहीं चल रहा है, कह रहा है कि data argument must be of type string, okay. तो मैंने गड़बड़ कर दी यार। मैं क्या करूँगा यहाँ पर जेसन डॉट पार्स करूँगा, ठीक है। और यहाँ पर जल्दी से वर्ड रैप भी कर देता हूँ, हाँ, जेसन डॉट पार्स और रिक्वेस्ट डॉट बॉडी, ठीक है। और ये रिक्वेस्ट डॉट बॉडी जो मैं कंसोल लॉग कर रहा हूँ उसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। मैं जाऊँगा यहाँ पर सेंड करूँगा और इस बार क्या दिक्कत आ रही है, unexpected token zero in JSON at position one, ये क्या दिक्कत है, हम्म, क्या दिक्कत है। मैं यहाँ पर कंट्रोल जेड करता हूँ, देखता हूँ रिक्वेस्ट डॉट बॉडी क्या है मेरी, ऐसी ऐसी क्या दिक्कत आ रही है रिक्वेस्ट डॉट बॉडी में, console dot log request dot body, यहाँ पर मैं देख रहा हूँ क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो यार मैंने गड़बड़ कर दी है और वो ये है कि ये ब्रैकेट मैंने गलत लगा दिया है, मुझे ब्रैकेट यहाँ पर लगाना होगा कुछ इस तरह से, ठीक है। अभी मैं करता हूँ और ये काम करना चाहिए था लेकिन नहीं किया इसने, दोबारा से वही एरर दिखा रहा है मुझे। आ, मैंने यहाँ पर JSON dot parse request dot body किया और contact data slash one dot JSON किया, सब कुछ मैंने किया। क्या कॉन्टैक्ट डेटा के अंदर वन डॉट जेसन बनी नहीं बनी, JSON dot parse request dot body, मैंने जेसन को पार्स करने की कोशिश करी, ठीक है। आ, अच्छा अगर मैं यहाँ पर एक स्ट्रिंग डाल दूँ तब देखता हूँ काम हो रहा है मेरा कि नहीं हो रहा है, ये देखता हूँ पहले। सॉरी मैंने जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई करना था यार, पार्स क्यों कर रहा हूँ जेसन को, मुझे तो स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है ना। हाँ हाँ देखो अब हो गया, अब बन गया होगा कॉन्टैक्ट डेटा के अंदर वन डॉट जेसन और ये देखो यहाँ पर आ गया है हमारा। फॉर्मेट डेटा करूँगा तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये जेसन आ गई है, ठीक है। तो काम हो गया है हमारा, काम हो गया है। लेकिन अब आप लोग कहोगे कि यार देखो ये जो हमने काम किया है अभी, आ, क्या ये रिप्लेस नहीं कर देगा हर बार वन डॉट जेसन को? और आप लोग कहोगे हाँ यार करेगा, क्यों नहीं करेगा, वन डॉट जेसन को रिप्लेस कर देगा ये बार बार। तो इसका क्या सॉल्यूशन है? इसका एक सॉल्यूशन तो ये है कि मैं हर बार यूनिक नंबर जनरेट करूँ जो कि यूनिक ही हो, या फिर एक दूसरा इसका जो सॉल्यूशन है वो ये है कि मैं चेकसम जनरेट करूँ। अभी के लिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर एसिंक अवेट का इस्तेमाल करूँगा और मैं काम करता हूँ यहाँ पर, मैं कहूँगा कि F S dot promises dot, और मैं यहाँ पर इसको एसिंक बना देता हूँ हैंडलर को, ठीक है, एसिंक फंक्शन हैंडलर। और मैं क्या करूँगा, मैं लिखूँगा let data is equal to F S dot promises dot read D I R, ठीक है। और डायरेक्टरी कौन सी रीड करूँगा मैं, कॉन्टैक्ट डेटा, ठीक है, कॉन्टैक्ट डेटा को रीड करूँगा और इसको अवेट करूँगा, ठीक है, अवेट करूँगा। और इसको अवेट करने के बाद मैं यहाँ पर भी वही काम करूँगा, F S dot promises dot write file, और ये कॉल बैक हटाऊँगा यहाँ से, ठीक है। और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, कंसोल डॉट लॉग डेटा करूँगा, ठीक है। ऐसा क्यों कर रहा हूँ मैं, वन डॉट जेसन यहाँ पर आ गया। देखो मैं ऐसा इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि यार देखो अगर इसमें वन डॉट जेसन है तो मैं टू डॉट जेसन बनाऊँगा, इसकी जो भी लेंथ होगी प्लस वन कर दूंगा, ठीक है। अब देखो अब मैं क्या करूँगा, जो ये नाम होगा ना, मैं बैक टिक्स लगाता हूँ पहले यहाँ पर, और अब देखते जाओ मैं क्या करूँगा। अभी मैंने वन वन क्यों लिख दिया, बैक टिक्स लगाने थे। अब देखते जाओ मैं क्या करूँगा और समझाऊंगा भी मैं आपको एक बार और कि मैं क्या कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर बेसिकली लिखूँगा data dot length plus one, ठीक है। यानी कि अगर मैंने एक बार यहाँ पर सेंड किया तो मेरा टू डॉट जेसन बना, दोबारा से सेंड किया थ्री डॉट जेसन बनेगा, देख रहे हो आप लोग, और एंड सो ऑन, ये बनता जाएगा बनता जाएगा बनता जाएगा, ठीक है। तो मैं जैसे जैसे करता जाऊँगा देखो ये फाइलें बनती जानी है यहाँ पर, ठीक है। तो जैसे जैसे मैं इस एपीआई को हिट करता जाऊँगा वैसे वैसे यहाँ पर ये बनता जाएगा, ठीक है। अब ये काम कैसे कर रहा है ये समझते हैं। देखो सबसे पहले तो मैंने एफ एस प्रोमिसेस का इस्तेमाल किया, अगर आप लोग को नहीं पता ये क्या है तो हमने इसको पहले भी यूज़ किया है, ठीक है। दूसरी चीज़ जो हमने करी है वो ये है कि हमने कहा है कि यार हम इस डायरेक्टरी के कंटेंट को रीड करेंगे, यानी कि जो हमारा कॉन्टैक्ट डेटा है इस डायरेक्टरी के कंटेंट को हम लोग रीड करेंगे, कॉन्टैक्ट डेटा डायरेक्टरी के कंटेंट को। मान लो इसके अंदर बारह जेसन्स हैं, इसका मतलब हम तेरह नंबर की जेसन यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तेरह नंबर की जेसन को हम यूज़ कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, कंसोल डॉट लॉग डेटा यहाँ पर मैंने ऐसे ही देखने के लिए किया था, इसको मैं हटाता हूँ। हम क्या करेंगे, अब राइट कर देंगे F S dot promises dot write file, और हम क्या करेंगे data dot length plus one कर देंगे, ठीक है। यानी कि अगर बारह जेसन हैं तो अगली जेसन तेरह डॉट जेसन के नाम से बनेगी, पंद्रह जेसन हैं तो अगली जेसन सोलह डॉट जेसन के नाम से बनेगी और यूनिक रहेगा, ठीक है। मुझे पता है इस सॉल्यूशन के साथ भी प्रॉब्लम्स हैं, जैसे कि अगर एक कोई भी जेसन फेल हो गई राइट होना, मान लो बारहवीं जेसन फेल हो जाती है राइट होना और एक एम्प्टी फाइल बन जाती है, प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, ठीक है। ये, ये एक बहुत अच्छा सॉल्यूशन नहीं है, बट एक क्विक एंड डर्टी और ठीक ठाक सॉल्यूशन है, ठीक है। तो ये हम लोग इस तरह से कर सकते हैं, ठीक है। फाइल सिस्टम पे राइट करना is never a good idea, but हम लोग सिंप्लिसिटी के लिए, ताकि सब लोग फॉलो कर पाएँ, जिनको मर्न स्टैक नहीं आती है, जिनको MongoDB से कनेक्ट नहीं करना है, जिनको ए पी आईज कॉम्प्लेक्स नहीं बनानी है, उनके लिए ये, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा मैं इस प्रोजेक्ट को फिनिश करना चाहता हूँ, इसलिए मैंने आप लोगों को इस तरह से दिया, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, गेट रिक्वेस्ट कोई मारेगा तो ऐसे आएगा, पोस्ट रिक्वेस्ट मारेगा तो ये आएगा, ठीक है। अब मैं क्या कर सकता हूँ, अपने थंडर क्लाइंट के अंदर इस रिक्वेस्ट को सेव कर सकता हूँ, पता है आपको, save request, save to collection, save to collection. अब मैं क्या करूँगा, एक कलेक्शन बनाऊंगा। मैंने बहुत सारे कलेक्शंस अपने बना रखे हैं, तो आप, मैं क्रिएट न्यू करके हंटिंग कोडर बनाऊंगा, ठीक है। कलेक्शन का नाम होगा हंटिंग कोडर, ठीक है, सबमिट। हंटिंग कोडर बना गया, हाँ बन गया। हंटिंग कोडर के अंदर आप लोग यहाँ पर देखो कि ये बन गया, देख रहे हो आप लोग। अब मैं डायरेक्टली इस रिक्वेस्ट को रन कर सकता हूँ, मुझे बार बार कॉपी पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो सेव कर देते हैं इसको, और आई होप कि समझ में आ गया आप लोगों को कि ये काम किस तरह से किया जा रहा है। अब अगले वीडियो में क्या करेंगे, एक फॉर्म बनाएंगे, बहुत ही बेसिक सा फॉर्म बनाएंगे। और बहुत ही बेसिक सा फॉर्म बनाने के बाद हम लोग क्या करेंगे कि इस एपीआई को कनेक्ट करेंगे उससे कि कोई भी कॉन्टैक्ट पे जाके यहाँ पर हमें कॉन्टैक्ट कर सके, ठीक है। आई होप मज़ा आया आप लोगों को, और आपने Playlist भी एक्सेस कर ली होगी। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.